Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हैवी लहंगे की हैवी एम्ब्रॉयडरी सबसे अच्छी ब्लाउज़ बनाएंगे। तो ये बहुत ही heavy blouse है। तो काफ़ी सारी कमेंट आ रही थी आपकी कि मैम हैवी साइज़ में आप सबसे अच्छी ब्लाउज़ बताइए। तो ये जो साइज़ बनाएंगे वो हम थर्टी सेवन साइज़ का बनाएंगे और इसके बनाने के लिए हमने यहाँ पर लाइनिंग फैब्रिक ले लिया है वन मीटर। और देखिए ये लहंगे का ब्लाउज़ है जिसमें पूरा सबसे अच्छी पैटर्न दिया हुआ है, हैवी वर्क में दिया हुआ है। ये देखिए ये हमारा फ्रंट है, नीचे का बेल्ट है और इसका जो सेंटर वाला सबसे अच्छी पैटर्न एक ये है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा फ्रंट, ये है स्लीव्स और इसका जो बैक है वो भी पूरा वर्क किया हुआ है। ये देखिए, तो अभी इसकी जो कटिंग होगी वो पहले हम पेपर पर करेंगे। तो देखिए एक मार्किंग हम ऊपर के साइड की फैब्रिक जो हमारी पेपर है उसको स्ट्रेट करने के लिए साइड की जो मार्किंग की सबसे अच्छी ब्लाउज़ के लिए की है। ठीक है, यहाँ पे शोल्डर हम 5.5 इंच ले रहे हैं और आर्मोल हम 6 इंच लेंगे। ये देखिए लाइन ड्रॉ की। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, तो लाइन को ड्रॉ करना है। चेस्ट है हमारा 37 जिसका फोर्थ पार्ट लेंगे हम, तो फोर्थ पार्ट हमें यहाँ पर लेना है 9.25 इंच, 2 इंच मार्जिन के लिए लेना है। इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमें यहाँ पर रखनी है 14 इंच की। 1 इंच इसमें हम प्लस करेंगे मार्जिन का, तो हमें 15 इंच लेना है। यहाँ से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, तो हम एक बार देख लेते हैं क्योंकि थोड़ी सी वीडियो स्किप हो गई। यहाँ पर हमारी वेस्ट है 30, उसका फोर्थ पार्ट लिया, 2.5 इंच टक्स के लिए लिया और 2 इंच हमने मार्जिन के लिए लिया है। ओके, और लाइंस को ड्रॉ कर दिया है। अब जो हमारा टक्स पॉइंट था वो हमने 10.5 इंच पर लिया है। ये देखिए टक्स पॉइंट हमारा 10.5 इंच का लाइन को ड्रॉ किया। नेक की विड्थ 3 इंच ली है, नेक की लेंथ हमने 9.5 इंच रखी है। ठीक है, इस तरह से एक बॉक्स बना लिया। कि I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। बस हमने यहाँ पर वेस्ट की मार्किंग की है, टक्स की और नेक विड्थ की। तो देखिए इस टाइप से पान शेप हमको देना है। तो मैंने जो नेक है उसकी लेंथ देखिए 9.5 इंच रखी है, बट सेंटर में हम थोड़ा सा फैब्रिक इसमें लगाएंगे जिससे इसका नेक जो होगा कम हो जाएगा। ठीक है, तो वैसे सबसे अच्छे ब्लाउज़ में पान शेप ही चलता है। अब यहाँ से हमने 4 इंच लिया। तो देखिए 4 इंच में क्यों ले रहे हो, ये हमारी बॉडी है, ये हमारा बेल्ट है, यहाँ पर ही हम टक्स लगाते हैं। इसका जो सेंटर का डिस्टेंस होगा ना वो हमारा 8 इंच का है, तो 8 इंच को हमने हाफ किया तो ये 4 इंच आया है। ओके, तो ये आपको मेज़र करना है। उसके नीचे हम मार्किंग करेंगे 3 इंच पर।
और यहाँ से एक लाइन को ड्रॉ कर देना है। लाइन को ड्रॉ कर दिया। अब स्ट्रेट लाइन एक ड्रॉ करेंगे। अब देखिए टक्स की जो वेट थी वो हमने कितनी रखी थी यहाँ पे 2.5 इंच। 2.5 इंच का इस तरीके से इंची टेप को हाफ करेंगे और दोनों साइड पर हम मार्किंग करेंगे। मार्किंग हमने कर ली, लाइन को ड्रॉ करना है और ये लाइन हमारी ऊपर थ्री इंच वाली जो लाइन दी थी उसको हमें मिला देना है। तो देखिए ये हमारा टक्स हो गया। अभी देखिए जो हमारी टक्स वाली लाइन है ना, उस पर हमें मार्किंग करनी है पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच की, ऊपर नीचे दोनों साइड। तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव ऊपर, पॉइंट ट्वेंटी फाइव नीचे। इस तरीके से हमें यहाँ पे टक्स लगा देना है। एक टक्स लगा दिया। अब हमें यहाँ पर देखिए ये आपको कर्व शेप ले लेना है, ठीक है, और इसको यहाँ पर इस तरीके से गोलाई देनी है। गोलाई दे दी, ये देखिए। अभी हमें एक, एक गोलाई नीचे की साइड देनी है। तो देखिए यहाँ पर हमने इसको थ्री इंच लिया था, यहाँ पर हम थ्री पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच ले लेंगे और इस तरह से हम मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हमें इसमें गोलाई देनी है। तो देखिए आपको हाथ से देना है तो हाथ से दे सकते हैं, कर्व शेप से देना है तो कर्व शेप से दे सकते हैं। ये देखिए, तो अभी हम यहाँ पर कर्व शेप यूज़ करेंगे। ये देखिए, तो हमने यहाँ पर शेप दिया। ओके, अब यहाँ पर एक शेप देना है हमको, तो आप इससे भी दे सकते हैं या नॉर्मली आप फ्री हैंड होकर भी दे सकते हैं ऐसे। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पर इसको इस तरह से शेप दिया। अब ये वाला शेप तो हमारा प्रॉपर है, लेकिन ये वाला जो शेप है वो मुझे थोड़ा सा ठीक नहीं लग रहा, राउंड नहीं लग रहा पूरा, तो हमें इस टाइप से शेप दे देना है इसका। ये देखिए, ऊपर की साइड से भी शेप दे देना है। बट आपका ये जो राउंड शेप है ना वो प्रॉपर आएगा, तभी आपका सबसे अच्छी पैटर्न प्रॉपर बनेगा। यहाँ से इस तरह से हाफ इंच पर हमें इसको टक्स लगा देना है ताकि ये हमारी बॉडी में परफेक्ट आ जाए। तो देखिए अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जैसे जैसे हमने मार्किंग की ना वैसे हमें इसको कट करना है। इसके थ्री पार्ट कट होंगे। यहाँ पर आर्म होल हमें फ्रंट साइड पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट करना है, क्योंकि फ्रंट पार्ट में हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट करते हैं ना, तो हमने उसकी मार्किंग कर ली है, उस तरीके से हमें इसे कट करना है।
ये देखिए नेक हमारा यहाँ पर देखिए इस टाइप से आना चाहिए। ये देखिए नेक को कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये शेप थोड़ा सा हमें प्रॉपर दे देना है इसमें। और इसका जो शेप होगा, ये देखिए यहाँ पर जो हमने पहले शेप दिया था, अभी हमने यहाँ पर दूसरा शेप दिया था इसका, जो बाद में शेप दिया उसको कट कर दिया। ये देखिए सभी पार्ट्स हमने इस तरीके से कट कर दिए हैं। उसकी जो यहाँ पर टक्स थी वो भी हमने कट कर दी, जो हमने पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच की की थी ना वो वाली। तो ये दूसरा पार्ट हो गया और ये वाला तीसरा पार्ट हो गया हमारा। तो इस तरीके से हमें फ्रंट पार्ट के ही तीन पार्ट कट होंगे। ये देखिए ये वाला पार्ट हमने यहाँ से इसको कट किया, ये देखिए तो ये सेम इस तरीके से ही हमने इसको कट किया है। अब देखिए यहाँ से मैंने एक पार्ट को कट किया, यहाँ से एक पार्ट को कट किया और यहाँ पर इसको इस तरीके से ज्वाइन कर दिया। जॉइंट हमें पिनअप कर लेना है, यहाँ आप इसमें टेप भी लगा सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे हल्का सा कॉर्नर निकल रहा है तो हमें इसकी गोलाई दे देनी है और यहाँ पर कट लगा देना है। तो यहाँ पर भी हम एक कट लगाएंगे इसमें। ये देखिए तो ये इस तरीके से आ जाएगा। और अभी देखिए बेल्ट में एक टक्स जो लगाया था उसको भी हमें माइनस करना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए तो ऊपर की जो गोलाई वो प्रॉपर आनी चाहिए। तो हमें यहाँ पर थोड़ा सा इसको ऊपर की साइड से तिरछा कर देना है हल्का सा। तो देखिए इसे हमने तिरछा किया, अब नीचे तिरछा किया इसको तो नीचे की साइड से देखिए ये थोड़ा सा कैसा आया है। अब यहाँ पर वेस्ट जो है वेस्ट का फोर्थ पार्ट आना चाहिए और टू इंच मार्जिन का भी आना चाहिए। तो ये आपको देख लेना, अगर आपका नहीं आ रहा तो आपको फैब्रिक में ऐड कर देना है साइड से और ये वाली जो लाइन है उसको स्ट्रेट कर देना है। तो मैंने इसको स्ट्रेट कर दिया। अब इसकी जो कटिंग है वो हम लाइनिंग फैब्रिक पर करेंगे।
अभी यहाँ पर स्लीव्स लेंथ रखी है हमने टेन इंच रखनी है, वन इंच मार्जिन के लिए ले लिया, इलेवन इंच लिया, इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी है। अभी यहाँ पर जो हमारे फ्रंट वाले पार्ट है उन सबको रखना है। तो यहाँ पर हमारा बेल्ट आएगा। नीचे के साइड से हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा ले लेना है मार्जिन के लिए और ऊपर के साइड हम इस तरीके से मार्जिन को बढ़ाएंगे हाफ इंच। तो ज़रूरी नहीं कि हाफ इंच लेना है, जितना आप stitching में दबाते हो या स्टिच में लेते हो फैब्रिक उतना आपको ले लेना है। तो मैंने यहाँ पर हाफ इंच ही लिया है। अब ये दो दूसरा पार्ट है वो रखेंगे और इसमें भी हमें मार्जिन ऐड करना है। ये देखिए, तो इसमें हम सिर्फ नीचे के साइड से ही मार्जिन ऐड करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हाफ इंच का मार्जिन हमने ऐड कर लिया है। अब ये वाला जो पार्ट है इसको हम साइड से निकालेंगे। ये देखिए, इस तरह से हाफ इंच की मार्किंग हमने यहाँ पर भी कर ली है और ऊपर के साइड से भी हमें हाफ इंच की मार्जिन मार्किंग कर लेनी है एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर। ये देखिए, बाकी साइड सेम ही रखा है इसको। अभी हमें यहाँ पर बैक पार्ट की मार्किंग करनी है, तो इसके जो हुक आएंगे वो बैक में ही आएंगे और फ्रंट का शेप हमें नेक का शेप देना होता है ना, तो उसके लिए हमने हाफ इंच की मार्किंग की थी फ्रंट पार्ट में, लेकिन जो उसके हुक आएंगे वो बैक में ही आएंगे। अभी यहाँ पर टोटल जो लेंथ है वो चौदह इंच की रखनी है, जिसमें हम वन इंच प्लस करेंगे मार्जिन का, तो पंद्रह इंच लेना है। शोल्डर लेंगे हम फाइव पॉइंट फाइव इंच।
आर्मोल सिक्स इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा यहाँ पर थर्टी सेवन का फोर्थ पार्ट और टू इंच मार्जिन का। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है seven point five inch, two inch margin के लिए। और देखिए साइड में हमें यहाँ पे वन इंच टक्स के लिए भी तो लेना है, तो इसकी हमने यहाँ पे मार्किंग कर दी वन इंच की, ठीक है। वन इंच से आर्मोल के साइड पर गोलाई दे दी है। अब इन पार्ट्स को हमें कट करना है। तो जैसे जैसे हमने मार्किंग की है वैसे ही हमें सारे पार्ट को कट करना है। अब देखिए ये वाला जो पार्ट था ना, तो यहाँ पे हमें टक्स की मार्किंग कर लेनी है इस तरीके से और यहाँ पर कट लगा देना है। सेम इसी तरीके से जो हमारा अपर पार्ट है उसमें भी हमें टक्स की मार्किंग करनी है और यहाँ पर भी एक कट लगा देना है। तो जब हम stitching करेंगे ना तो कट टू कट आना चाहिए पूरा। ये देखिए बैक पार्ट को भी कट कर लेना है। अभी हम मेन फैब्रिक पर इसे कट करेंगे तो यहाँ से इसको इस तरीके से निकाल देना है, क्योंकि स्लीव्स और फ्रंट और बैक पार्ट अलग दिए हुए हैं। तो स्लीव्स यहाँ पर देख लेनी है। तो बैक आर्मोल को मेज़र करेंगे तो हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ना है। बाकी जो आर्मोल आ रहा है वो आ रहा है हमारा टेन पॉइंट फाइव इंच। तो स्लीव्स भी हमें टेन पॉइंट फाइव इंच की लेनी है, लेकिन यहाँ पर इसमें जॉइंट आएगा तो अभी नॉर्मली हमने टू इंच पर स्लीव्स को डाउन करके कट कर दिया है। इसके जो जॉइंट है वो हमें कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने जॉइंट भी कट कर लिए हैं। तो अभी हम स्लीव्स को कट करेंगे। तो हाफ इंच हमने यहाँ पर नीचे के साइड से प्लेन एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि वो हमारा stitching में जाएगा और इस तरीके से रखकर कट करना है। दूसरी स्लीव्स भी सेम इसी तरीके से कट करेंगे।
अभी देखिए ये फ्रंट पार्ट है तो इसको भी हमें कट करना है। ये देखिए हमारा पार्ट यहाँ पर इस टाइप का है। ज़रूरी नहीं है कि जो हमारा मेन फैब्रिक जो ब्लाउज़ में दिया हुआ है सेम हम वैसा ही कट करें। तो हमारी जो कटिंग होती है हम वैसे कट करेंगे। तो देखिए मैंने फ्रंट पार्ट को भी इस तरीके से तो ले लिया है, कट कर लिया है। तो साइड से हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेकर ही चलना है इसको, ठीक है। और सेम इसी तरीके से हमने बेल्ट को भी कट कर लिया। तो देखिए बेल्ट की डिज़ाइन थोड़ी एक्स्ट्रा हो रही थी तो मैंने सेंटर से इसको कट कर दिया है। तो हमारा बेल्ट और जो डिज़ाइन है वो प्रॉपर आ जाएगी। बस थोड़ा सा कहीं भी छोटा बड़ा होगा तो उसको हम बाद में देखेंगे। और ये वाला पार्ट तो हमने कट कर लिया था और ये हमने बैक पार्ट भी कट कर लिया है। ये देखिए, तो सभी पार्ट्स कट कर लिए हैं। अब हम इसको stitching करेंगे। तो सबसे पहले हमें फ्रंट पार्ट को ही स्टिच कर लेना है। तो देखिए पहले हमें अच्छे से सेट कर लेना है कि कौन सा पार्ट किस टाइप से आएगा यहाँ पर और किस टाइप से अच्छे से सेट हो रहा है, जिससे हमारी जो डिज़ाइन है वो भी ना कटे। ठीक है, एक्स्ट्रा होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट छोटी नहीं होनी चाहिए। तो इस तरीके से हमें स्टिच कर लेना है। तो मैं यहाँ पर इसको धीरे धीरे ही स्टिच कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पर इसमें डायमंड्स और मोती वगैरह बहुत सारे इसमें लगे हुए हैं। तो आप चाहें तो इनको पहले निकाल सकते हैं। निकालेंगे तो आपकी निडल इतनी टूटेगी नहीं, वरना क्या होता है ना, heavy blouse स्टिच करते हैं तो निडल तो दो तीन बार टूट ही जाती है। तो इसलिए आपको ध्यान से करना है। इस तरह से साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे और दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करना है। ये हमारा टक्स था, दोनों पार्ट स्टिच किए। अब ये वाले पार्ट को स्टिच करेंगे तो सेंटर से हमें कट लगा लेना है। तो जो डिज़ाइन, जो बॉर्डर है वो प्रॉपर दोनों एक दूसरे के ऊपर ही आनी चाहिए, तभी आपको कट करना है। और इसके ऊपर हमने लाइनिंग फैब्रिक रखा और इसे स्टिच कर लेना है। तो जो नेक की डिज़ाइन दी हुई ना, सेम उसी उसी पैटर्न पर हम इसे स्टिच करेंगे। साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया, कट लगा देना है पूरे ही नेक पर और इसे पलट देना है। पलटने के बाद साइड से एक स्टिच करेंगे, बाकी साइड से भी स्टिच कर लेना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देना है। तो दोनों पार्ट को स्टिच कर लिया। अब हम यहाँ पर इस वाले पार्ट को इस तरीके से स्टिच करेंगे।
ये देखिए तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। ये देखिए कितना अच्छा पफ क्रिएट हुआ है यहाँ पे। इसको हम एक्स्ट्रा थोड़ा सा कट करेंगे। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करना है। अब देखिए ये बेल्ट है तो बेल्ट के सेंटर पर हम एक स्टिच करेंगे और स्टिच करते टाइम आपको ये देखना है इसकी जो बॉर्डर है वो पूरी प्रॉपर एक के ऊपर एक आनी चाहिए। ये देखिए प्रॉपर पूरी एक के ऊपर एक ही आई है। यहाँ पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन लग रहा है तो मैंने उसको कट कर दिया। अब देखिए हमें क्या करना है, इसके ऊपर ये मेन फैब्रिक को रखेंगे। तो मेन फैब्रिक को रखने से पहले हमने यहाँ पर देखिए इस पर प्रेस लगा ली है ताकि अच्छे से सेट हो जाए। इसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसमें इंटरलॉक कर लिया है। इंटरलॉक ज़रूरी होता है इन ब्लाउज़ों में करना, और अगर आप अंडरग्राउंड सिल रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए तो पहले हम इसको नीचे से स्टिच कर लेंगे। तो नीचे के साइड से भी सिर्फ हमने इतनी ही जगह छोड़ी है कि हमारी वो stitching में जाएगी, बाकी हमारी डिज़ाइन आ जाएगी। सेम इसी तरीके से ऊपर के साइड से भी हमको स्टिच कर देना है। साइड का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट करेंगे और पूरी गोलाई पर हमें कट लगा लेना है। इस तरह से कट लगाएंगे। और इसको हमें पलट देना है। तो यहाँ पर हम किसी भी टूल से इसको पलट सकते हैं, बट इतना इजी तरीके से ये नहीं पलटेगा, तो हमें इस तरीके से ही नॉर्मली इसको पलटना है, क्योंकि ये जो एम्ब्रॉयडरी फैब्रिक है और सेंटर पर बेल्ट में इतनी जगह भी नहीं बची है कि वो पलट पाए, बट फिर भी हम इसको पलटेंगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट ये पलट जाएगा। तो हम इसको इसलिए पलट रहे हैं क्योंकि इसमें फिनिशिंग आ जाएगी, हमें पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। वरना क्या होता है ना कि ये जो वैसे ही हैवी एम्ब्रॉयडरी है इसमें, और फिर हम इसमें पट्टी वगैरह लगा देंगे ना तो ये और मोटा टाइप का हो जाएगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर कोई भी पट्टी यूज़ नहीं की है, मैंने इसको ही पलट दिया है। पलटने के बाद हमें यहाँ पर देखिए इतना सा फैब्रिक लगाना है इसमें। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि हम नेक को छोटा कर लेंगे, तो इस टाइप से ही पैच लगाकर सेंटर पर इसको हम छोटा कर सकते हैं। तो अगर आपको और भी छोटा करना है तो आप थोड़ा सा इसको बड़ा भी लगा सकते हैं, बट मुझे नेक इतना ही रखना था तो इसलिए मैंने यहाँ पर इतना ही फैब्रिक लगाया है।
अब देखिए इसको तो हमने पलट लिया है, पलटने के बाद इस पर आयरन कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसको अच्छे से सेट करके और इसको स्टिच करेंगे। और देखिए कभी भी आप सबसे अच्छे ब्लाउज़ बनाते हैं तो आप उसको पहले पेपर पर ही कट करिएगा, क्योंकि सबसे अच्छी ब्लाउज़ में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। तो हम उसको पेपर पर तो कट कर सकते हैं, अगर लाइनिंग पर और मेन फैब्रिक पर अगर हमने कट कर लिया तो उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, तो इसलिए हमें पहले इसको पेपर पर ही कट करना चाहिए। तो देखिए इसके जो मोती वगैरह जो डायमंड लगे हैं इसमें, वो हमें इस तरीके से निकाल लेते हैं, जिससे कि हमारी जो नीडल है वो टूट टूटती नहीं है। ये देखिए तो मैंने इसको स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर ये फैब्रिक को बराबर कर देना है। ये देखिए तो फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया। अभी हमारा बैक पार्ट है, इसकी जो वेट आ रही है कि वो फोर इंच की आ रही, तो हमने इसको इस तरीके से स्टिच कर दिया, जिससे क्या होगा ना, इसकी जो वेट होगी, ब्रॉडनेस होगी, वो कम हो जाएगी। अभी ये बराबर हो गया। अभी यहाँ पर नेक की विड्थ हमने थ्री इंच रखी इस तरीके से, तो थोड़ा सा मार्जिन हमने ले लिया है, तो क्योंकि हम नेक को स्टिच भी तो करेंगे ना। यहाँ पे टू इंच लिया, नीचे के साइड से हम मार्किंग करेंगे ढाई इंच पर। इस तरीके से शेप देकर इसको कट करना है। ये देखिए कट कर लिया। अब इसके ऊपर हम लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ से भी स्टिच कर लेना है, इसमें भी हम पट्टी यूज़ नहीं कर रहे हैं। ये देखिए साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे, और अगर आप चाहें तो यहाँ पर फैब्रिक वाली आई हुक पट्टी भी लगा सकते हैं, बट मैं यहाँ पर इसको स्टिच करूँगी सेंटर से। तो पहले तो कट लगा देना है इस तरीके से। अब यहाँ पर हम उसको स्टिच करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मैं रेडीमेड जो आई होती है वो लगाने वाली हूँ, और अगर आप इसमें पट्टी लगाना चाहते हैं तो आप वो भी लगा सकते हैं। इसको पलटना है, इसके जो कॉर्नर वगैरह वो अच्छे से निकाल देना है। ये देखिए तो हमने इसको पलट दिया, साइड से हम एक स्टिच करेंगे इस पर।
ये देखिए, बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया। अब जो प्लेन यहाँ पर जगह बची है ना, वो टक्स के लिए ही दी हुई है तो वहाँ पर हमें टक्स लगा देना है। तो ज़्यादा बड़ा टक्स नहीं लगाया मैंने, छोटा ही टक्स लगाया है। अब यहाँ पर हमने ये फैब्रिक लिया है, इसकी जो लेंथ ली है वो हमने अठारह इंच की ली है, क्योंकि इतना ही फैब्रिक हमारे पास बचा हुआ था। यहाँ पर हमने एक कॉर्नर निकाला जो हमने बेल्ट का शेप दिया है और इसकी जो वेट रखी थी वो हमने थ्री इंच की रखी थी। तो डेढ़ इंच की हमारी बेल्ट बनेगी। इसको पलटना है, इसके जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकाल लेना है। ये देखिए, इसको पलट लेना है, पलट लिया है। अब यहाँ पर हम इसको इस तरीके से स्टिच करेंगे। दूसरा बेल्ट भी स्टिच कर लेना है। यहाँ पर रेडीमेड आई हुक लगाने हैं। अभी देखिए यहाँ पर हम शोल्डर को स्टिच करेंगे। यहाँ पर जो डायमंड है वो निकाल कर लगाना है स्टिच। तो स्टिच कर लिया हमने शोल्डर को। अब यहाँ पर स्लीव्स को भी हमने स्टिच कर लिया। नॉर्मली जैसे हम पलट कर स्टिच करते हैं ना वैसे ही। इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमको टेन इंच रखनी थी। स्लीव्स हमने यहाँ पर टेन पॉइंट फाइव इंच रखनी है और थ्री पॉइंट फाइव इंच पर स्लीव्स को डाउन करते हुए इस तरीके से शेप दिया है। स्लीव्स राउंड हमें यहाँ पर रखना है six point five inch, thirteen inch है तो टू इंच मार्जिन के लिए ले लिया है। अब देखिए यहाँ पर हमारी थोड़ी जो एम्ब्रॉयडरी है वो हमारी कट गई है, बट हमें जितनी स्लीव्स लेनी है उतनी तो हम लेंगे ना, तो थोड़ी हमारी एम्ब्रॉयडरी कट जाएगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बट जो नेक वगैरह जो होता है ना वो आपको देख के चलना है कि उसकी एम्ब्रॉयडरी कट नहीं होनी चाहिए। और अगर आप, आपको कस्टमर बोलते हैं कि हमें नेक डीप चाहिए, एम्ब्रॉयडरी आप कट कर दीजिए, तो फिर आप इसको कट कर सकते हैं। ये देखिए, तो अब यहाँ पर हमें इसको इस तरीके से दूसरी भी कट कर देनी है और इसमें हमने फ्रंट शेप भी दे दिया है। तो अब हम स्लीव्स को स्टिच करेंगे। तो स्लीव्स का जो सेंटर का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था ना, उसको हमें फ्रंट में स्टिच करके स्लीव्स को स्टिच कर देना है। दूसरे साइड से भी स्लीव्स को इसी तरीके से स्टिच करेंगे।
ये देखिए, अब सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। यहाँ पर नीचे के साइड वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। ठीक है, हम इसको थोड़ा सा लूज़ भी रखेंगे तो चलेगा, क्योंकि मुझे थोड़ा सा लूज ही रखना है, इसको पूरा फिटिंग का नहीं करना है। तो देखिए अब यहाँ पर स्लीव्स राउंड है, उसकी भी हम फिटिंग लगाएंगे 6.5 इंच पर। ये देखिए, तो यहाँ पर स्ट्रेट मार्किंग आई हमारी और उसको भी यहाँ पर हमें फिटिंग लगा देनी है। ये देखिए फिटिंग लगा दी है हमने। फ्रेंड्स, ब्लाउज़ बनकर कंप्लीट हो गया है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.